हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो सब आप? आशा है कि बहुत बढ़िया होंगे। फ्रेंड्स, आज की वीडियो जो है ये होम बेकर्स के लिए बहुत ही यूजफुल है, जो स्पेशली beginners के लिए। ओके, सो जिन्होंने केक क्लास की है बट उन लोगों को हमेशा हमेशा केक्स खाना अच्छा नहीं लगता है, और भाई किसको <laughs> हमेशा हमेशा केक खाना अच्छा लगेगा, बट उनको डिजाइन्स बनानी है या फिर फिनिशिंग की प्रैक्टिस करनी है, आइसिंग करना है, तो आप क्या करोगे, है ना? हमेशा स्पॉन्ज बेक करके तो नहीं कर पाओगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये देखिए मैंने एक डमी केक लिया है, है ना, इजीली मार्केट में मिल जाते हैं। फ्रेंड्स ये जो है मैं वेडिंग केक बना रही हूँ। सो uh, सोचा चलो आपके साथ मैं शेयर करूं कि किस तरीके से डमी केक्स के ऊपर आप जो है अच्छे से आराम से इजीली डिजाइन्स बना सकते हो। तो आपको क्या करना है, क्लीन रैप लेना है। क्लीन रैप में अच्छे से इसे लपेट लेना है। आपने देखा मैंने क्लीन रैप किस तरीके से डमी केक को किया है। अब देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है और एक तवा रख दिया है। डायरेक्टली आपको इसे इस तरीके से नहीं सेकना है, आपको तवे के ऊपर हल्की हल्की जो गर्मी होती है इस वजह से जो हमने क्लीन रैप करके रखा है वो श्रिंक हो जाएगा, है ना, हल्का सा श्रिंक हो जाएगा। तो मीन्स क्या होगा, जितना भी हमने क्लीन रैप लगाया है वो प्रॉपरली एक साथ इकट्ठा होके चिपक जाएगा, है ना। तो आराम से करना है, डायरेक्टली फ्लेम पे नहीं करना है। ओके, अब क्या करना है, ये देखिए फ्रेंड्स, कभी-कभी क्या होता है थोड़ी थोड़ी बबल्स आ जाते हैं, अंदर में एयर चली जाती है, तो कोई भी पिन की सहायता से उसमें दो तीन छेद करिएगा और दबा दबा के इसमें से एयर निकालिएगा, ठीक है। और अच्छे से इसे, ये देखिए अच्छे से आपको बैक साइड से, साइड से, ऊपर से, नीचे से अच्छे से इसे क्लीन कर लेना है, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा ये डमी केक रेडी है। आपकी जो भी डिजाइन है, जो भी प्रैक्टिस करनी है, क्रीम केक की, ट्रफल केक की, आप या फॉन्डेंट केक की, आप इजीली कर सकते हैं। अब देखिए मैंने यहाँ पे ड्रम बोर्ड लिया है, आप जो चाहे बोर्ड ले सकते हो। ड्रम बोर्ड के ऊपर एक शीट थी वो मैंने रिमूव कर दी क्योंकि मुझे ये वेडिंग केक के लिए बनाना है। तो आप नॉर्मली जो भी बोर्ड है उसके ऊपर इस तरीके का सेलो टेप है, वो देखिए मैं किस तरीके से लगा रही हूँ, ठीक है। इसके ऊपर जो है आप दोनों साइड से इसे लगा लेना है, ये देखिए, है ना फ्रेंड्स। तो ये बहुत ही आपका काम आसान हो जाएगा, आप जो चाहे केक्स बना सकते हो क्योंकि ये रीयूजेबल रहेगा, है ना। हमने क्लीन रैप लगाया, ये देखिए फ्रेंड्स मैंने किस तरीके से स्टिक किया है। ओके, अब ये रेडी हो गया है बोर्ड। इसके ऊपर ये डमी केक ये आराम से स्टिक हो जाएगा, प्रॉपरली सेंटर में इसे आप स्टिक करो, ये देखिए, ठीक है। क्योंकि एक बार अगर चिपक गया ना, स्टिक हो गया तो ये दोबारा निकलेगा नहीं, ठीक है, पूरा फाड़ना पड़ेगा आपको। तो ये काम आप अच्छे से करो, ओके। सो ये देखिए, है ना, अच्छे से मैंने स्टिक कर दिया है। होप सो आज की टिप्स आप लोगों को अच्छी लगी होगी तो कमेंट में जरूर बताइए एंड लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें।